हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो आज हम आप लोगों के सामने फिर से एक क्वेश्चन लेकर के आए हैं। ये क्वेश्चन class 9 की मैथ की सीबीएसई बुक से लिया गया है। दरअसल मैं इसमें थ्योरम डिस्कस करूंगा चैप्टर 9 का, सर्किल का, ठीक है। तो आज हमारा जो थ्योरम है वो है फर्स्ट थ्योरम, थ्योरम 10.1। इसको इस video में हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि इसका क्या आंसर होगा, कैसे होगा। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप video को पूरा देखिए, अंत तक देखिए, ताकि आपको सही से समझ में आए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर क्वेश्चन में हमारे पास है theorem 10.1, equal chords of a circles subtends equal angle at the centre. तो यहाँ पर इनका कहना मतलब ये है कि ये जो ए बी एक कॉर्ड है और सी डी एक कॉर्ड है, ए बी और सी डी दोनों इक्वल हैं, यानी ये दोनों कॉर्ड क्या हैं, इक्वल हैं। तो हमें बताना है कि सेंटर पे ये वाला जो एंगल बन रहा है और ये वाला जो एंगल बन रहा है वो इक्वल है। अब मैं आपको इसे लिख के समझाता हूँ। यहाँ पर इन्होंने कहा है कि ए बी जो कॉर्ड है वो इक्वल है सी डी के, तो आपको बताना है, है ना, ये गिवन है, ये क्या है, ये गिवन है। तो आपको प्रूव करना है कि जो एंगल है हमारा A O B is equal to angle C O D, ठीक है, ये हमें प्रूव करना है। तो अगर आपका माइंड सेट हो गया हो तो चले फिर इस क्वेश्चन को करें। दो कॉर्ड इक्वल दिए गए हैं, सेंटर में बनने वाले उनके करस्पॉन्डिंग एंगल को इक्वल हमें प्रूव करना है। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए, प्रूवेंस जो होता है वो मेनली 3 या 4 पार्ट में किया जाता है। पहला पार्ट होता है गिवन, दूसरा पार्ट होता है टू प्रूव और तीसरा पार्ट होता है प्रूफ्स। किसी किसी में 4 होता है तो उसमें कैसे करते हैं, पहला पार्ट होता है गिवन, दूसरा पार्ट होता है टू प्रूव, तीसरा पार्ट होता है कंस्ट्रक्शन और चौथा पार्ट होता है प्रूफ्स। तो इसमें हम 3 वाला लगा के करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसमें गिवन राइट करेंगे कि हमें दिया क्या है। तो सबसे पहले हमें एक सर्किल दिया है जिसका सेंटर ओ है, जिसमें दो इक्वल कॉर्ड ए बी और सी डी है। Two equal chord A B and C D of a circle with center O, okay, then AB is equal to CD, ठीक है, ये हमारी इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगी, या हम बोलेंगे गिवन है। अब हमें करना है टू प्रूव, देखिए प्रूफ में हम वो सेक्शन राइट करते हैं जो हमें बताना होता है। तो यहाँ पर आपको बताना है ये वाला एंगल इक्वल है इस वाले एंगल के, ठीक है। तो हम यहाँ पर सिंपली लिखेंगे angle AOB equal to angle COD, ये हमें प्रूव करना है। अब थर्ड हेडिंग होगा हमारा प्रूफ। देखो जब हम प्रूफ स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले बताते हैं कि हम काम कहां पर कर रहे हैं। तो काम हम ट्रायंगल AOB में कर रहे हैं और COD में कर रहे हैं। तो सबसे पहले इन दोनों ट्रायंगल को हमें कंग्रेंट प्रूव करना होगा। तो यहाँ पे राइट करेंगे in triangle AOB and triangle COD। आप हमेशा ध्यान रखना कि जिस भी ट्रायंगल में आप काम कर रहे हो उस ट्रायंगल को जरूर मेंशन करना कि हम किस ट्रायंगल में काम कर रहे हैं। जैसे मैं इसमें और इसमें कर रहा हूं तो मैंने लिखा है in triangle AOB and COD। तो यहां पर हमें क्या मिलेगा, देखो सबसे पहले जो OA है वो इक्वल है OD के, OA equal to OD। तो इसका कारण क्या होगा, इसका कारण होगा रेडियाई ऑफ सर्किल। अब यहां पर एक बात समझिए, बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि रेडियाई किसे कहते हैं। देखिए रेडियस सिंगुलर फॉर्म होता है और रेडियाई उसका प्लूरल फॉर्म होता है। तो रेडियाई कुछ नहीं, रेडियस का प्लूरल फॉर्म है। दूसरा, ये जो OB है OC के इक्वल होगा क्योंकि ये भी सर्किल की रेडियस है। OB equal to OC, इसका भी रीजन सेम होगा, रेडियाई ऑफ सर्किल, ठीक है। अब यहां पर जो कॉर्ड है हमारा AB और CD, AB और CD, ये हमें क्वेश्चन में ही इक्वल दिया हुआ। देखो यहाँ पे बोला है इक्वल कार्ड, तो यहाँ पे लिखेंगे AB equal to CD। इसका रीजन होगा गिवन, इसका रीजन क्या होगा, गिवन। तो देखो किसी भी ट्रायंगल में हमें तीन चीजें प्रूव करनी होती है, या तो तीन साइड या तो फिर उनके एंगल्स। तो यहां पर हमने देखो ये साइडों को इक्वल दिखा दिया है, तो हम कह सकते हैं so triangle AOB is congruent to triangle COD। अच्छा, ये ट्रायंगल कैसे कंग्रेंट है, तो by S S S congruency rule, by S S S congruent rule.
अब देखो एस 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 क्या होता है, साइड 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 होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि जो ट्रायंगल ए ओ बी है वो कंगरेंट है ट्रायंगल सी ओ डी के, यानी कि ये वाला ट्रायंगल कंगरेंट है इस वाले ट्रायंगल के। तो एक बार अगर दो ट्रायंगल कंगरेंट हो गए तो उनकी किसी भी साइड या किसी भी एंगल को हम इक्वल बता सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम लिखेंगे the angle A O C equal to angle C O D. अब इसका क्या रीजन होगा, बाई सीपीसीटी, बाई सीपीसीटी। अब देखिए सीपीसीटी का मतलब क्या होता है, corresponding part of congruent triangle, ठीक है। तो सीपीसीटी से ये दोनों एंगल क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। यही हमें प्रूव करना था और ये प्रूव हो गया है। तो लास्ट में हम राइट कर सकते हैं हेंस प्रूव्ड। तो ये हमारा इस थ्योरम का प्रूवेंस होगा। आप चाहो तो इसको राइट कर सकते हो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।